नमस्कार and I welcome you all to Brainstorm Ed. मैं हूं रुपेश कुमार मिश्रा और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए वीडियो में। देखो, इस वीडियो में हम लोग जो बात करने जा रहे हैं वो बात करेंगे हम लोग अभी सेकेंड सेटिंग में आप लोग का Lnmu Part 2, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, फिजिक्स सब्सिडियरी का एग्जामिनेशन हुआ है, फिजिक्स सब्सिडियरी, तो उसका हम लोग आंसर की देखेंगे। 75 एमसीक्यू होता है, आप लोगों को पता होगा, आपने एग्जाम दिया होगा। 75 में आपको कितना सही हो रहा है ये यहाँ पे आप मिलाओगे और फिर सत्यापन करने के बाद आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओगे कि आप कितना स्कोर कर पा रहे हो। जिनका 60 प्लस का स्कोर होगा उनको हार्ट लाइक मिलेगा, क्योंकि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से एग्जामिनेशन को अटेम्प्ट किया है। और साथ में आप लोगों को क्वेश्चन पेपर सामने में रखना है और जो जो मैं बताऊंगा राइट ऑप्शन जो होगा उसको मिलाते चलना है, ठीक है जी। और फिर मिला लोगे क्या सही है, और जो आपने टिक करा होगा उसको काट देना। इसमें मेरा कोशिश है कि 99% सही आंसर मैं दूँ। एमसीक्यू में 0.5% 1% का मिस्टेक रहता है, उसके लिए घबराना नहीं है, एक आध नंबर इधर उधर रिजल्ट में भी आपका हो जाता है, ठीक है ना जी। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ूँ उससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर, बगल में बेल आइकन है प्रेस कर लीजिए, आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन और अपडेट आपको सबसे पहले मिलेगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको वीडियो का नोटिफिकेशन, यूनिवर्सिटी का अपडेट, कोई भी मान लो आपका नोट, नोट्स हो, मटेरियल हो, वहाँ पे भेजा जाता है, आपको बेनिफिट मिलेगा जब आप ग्रुप में जुड़ोगे तब। तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना है, दोनों का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर, जो आपको जेन्युइन नोट्स है एग्जामिनेशन से रिलेटेड या फिर आप लोग का नोट से रिलेटेड आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं और देखो पहले क्वेश्चन को पढ़ो आप लोग, फिजिक्स का हम लोग बात कर रहे हैं। 25 का तो प्रैक्टिकल होता है, उसका तो बात ही नहीं है। On reflection from denser to a rarer medium the path difference introduced is, इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ए होगा, लैम्डा बाई 2। और रीज़न क्या है इसके पीछे कि फेज डिफरेंस का जो फॉर्मूला होता है वो होता है 2 pi by lambda, 2 pi by lambda into path difference. यहाँ पे ये पी डी मतलब हुआ पाथ डिफरेंस, ठीक है, पाथ डिफरेंस। अब यहाँ पे देखो फेज डिफरेंस होता है पाई का, तो 2 pi by lambda into path difference, तो पाई से पाई कैंसिल हो गया, तो आपका पाथ डिफरेंस जो निकलेगा वो निकलेगा लैम्डा बाई 2 पाई, ठीक है। फेज डिफरेंस पाई का होता है रेयर से डेंसर में, तो पाथ डिफरेंस आपका ए ऑप्शन आएगा। ये डी मत टिक कर लेना, इस शून्य पे लग गया, A option will be correct. Which of the following is essential for observing diffraction? Two coherent source. पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ो फिर ऑप्शन को देखो। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होकर आएंगे कमेंट करने के लिए कि नहीं ये ऑप्शन नहीं ये होगा, आप गलत बता रहे हो। नहीं, क्वेश्चन को ठीक से पढ़ो, ऑप्शन को ठीक से पढ़ो। कहीं मिस्टेक हो सकता है नॉर्मली, मतलब, अ, 1% केस में वो अलग चीज़ है, लेकिन ज़्यादातर तो सही ही है। तो right option will be a narrow slit, option B is correct, not two coherent source, a screen और white light. So असंकीर्ण दरार राइट ऑप्शन होगा। चलिए हम लोग आगे फिलहाल देखते हैं। The wavelength of sound waves as compare to light wave is that is very large. तीन का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा वेरी लार्ज, बहुत ज़्यादा होता है। लेकिन अगर फ्रीक्वेंसी का बात करें तो फ्रीक्वेंसी वही लाइट वेव का ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि फ्रीक्वेंसी और उसका क्या रिलेशन है, सी यू बराबर न्यू लैम्डा, तो न्यू बराबर कितना, सी ओवर लैम्डा, मतलब फ्रीक्वेंसी ज़्यादा तो वेवलेंथ कम, वेवलेंथ ज़्यादा तो फ्रीक्वेंसी कम, सिंपल सा बात है, वेरी लार्ज होगा। Which of the following belongs to physical optics? बहुत सारे लोगों ने रिफ्लेक्शन टिक करा है, but this is the wrong answer. Reflection is the wrong answer, dispersion is the wrong answer and the right answer is interference. Reason है, पूछ क्या रहा है फिजिकल ऑप्टिक्स के बारे में, not a geometrical optics. There is a basic difference between geometrical optics and physical optics. Geometrical optics में हम लोग किस चीज़ के बारे में स्टडी करते हैं, मैं आपको बता रहा हूँ। इसमें हम लोग करते हैं रिफ्लेक्शन के बारे में, रिफ्रैक्शन के बारे में, डिस्पर्शन के बारे में, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में ज्योमेट्रिकल फिजिक्स में। वहीं अगर हम फिजिकल ऑप्टिक्स का बात करें, जो क्वेश्चन में पूछा जा रहा है फिजिकल ऑप्टिक्स, तो इसमें हम लोग स्टडी करते हैं, इसमें हम लोग डिराइव करते हैं इंटरफेरेंस की घटना को, डिफ्रैक्शन की घटना को, यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट को, इस तरह के टर्म को हम लोग इंटरफेरेंस की घटना, इंटरफेरेंस में, सॉरी फिजिकल ऑप्टिक्स में डिराइव करते हैं। दैट्स वाई क्वेश्चन पूछ रहा है फिजिकल ऑप्टिक्स, तो right answer will be C option, जिसको हम व्यतिकरण कहते हैं, मतलब ऑप्शन सी इसका करेक्ट होगा। जिन लोगों ने अपवर्तन किया है, परावर्तन किया है, तो उनका गलत है, ठीक है। The path difference corresponding to a phase difference of pi by two is, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा पाँच का, वो आप लोग टिक करोगे पाई बाई टू। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा, इसमें तो कुछ क्लियर दिख ही नहीं रहा है। पाई बाई टू का लैम्डा बाई फोर, इसको डिराइव करके देख लो आप, और two pi by lambda into path difference से क्या आ रहा है, इसमें क्लियर नहीं समझ आया तो मैंने छोड़ दिया, लेकिन इसका लैम्डा बाई फोर ही शायद होगा। एक बार आप लोग बता दोगे इसको। Fraunhofer diffraction arises when the source of light at the screen is effectively at infinite distance. तो सिक्स का राइट ऑप्शन आप लोग ए टिक करो, जिन्होंने ए टिक करा होगा तो उनका आंसर बिल्कुल सही है। In Fraunhofer diffraction the incident wave front is plane, option A इसका सही है। Interference in thin film transmitter system the path difference is, तो नाइन का जो राइट ऑप्शन होगा वो आप लोग टिक करोगे नाइन, तो नाइन का राइट ऑप्शन हो जाएगा आप लोगों का interference in thin film two mu T cos gamma, इसका ये होगा। क्वेश्चन तो मैंने देखा ही नहीं सही से, हाँ ये ही होना चाहिए, two mu T cos gamma ही होना चाहिए इंटरफेरेंस इन थिन फिल्म। तो focal length of a zone plate, तो इसका राइट ऑप्शन होगा R N square by N lambda, ये तो ठीक है, ये कोई दिक्कत नहीं इसमें। उसके बाद है आपका Fresnel diffraction is a near field phenomena, option A इसका करेक्ट होगा। Hardinge's fringes are equal inclination, equal thickness बहुत कम होता है, ठीक है, equal inclination will be the right. The diameter of nth bright ring is Newton is proportional to option A under root two n plus one.
ये मैंने 2021 के क्वेश्चन में भी इसको डिराइव करा है, तो ऑप्शन ए 13 का टिक करो। Bending of light round the corners of an obstacle, ये किसका डेफिनेशन है? तो ये है डिफ्रैक्शन का। इंटरफेरेंस का क्या है? The variation in intensity of light due to superposition of waves, due to superposition of waves, that is called interference. लेकिन ऑप्शन ए इसका होगा विवर्तन। In Newton ring experiment with the order of ring fringe width, 15 का जो राइट ऑप्शन होगा वो आप लोग टिक करोगे फ्रिंज विड्थ। 16 का पहले हम लोग देख लेते हैं, 15 को लास्ट में देखेंगे। 16 का जो राइट ऑप्शन होगा वो आप लोग टिक कर लो, ये 1.22 डी बाई लम्डा, 16 का राइट ऑप्शन डी होना चाहिए, ठीक है जी, यही है इसका। 17, 17 का जो राइट ऑप्शन होगा वो आप लोग टिक करो, resolving power of a telescope, तो 1.22 डी बाई लम्डा इधर आ चुका है हमारा। 17 का राइट ऑप्शन शायद ये बी होना चाहिए, D by 1.22 lambda. Resolving power of a plane transmission grating, 18 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा बी एन एन। 17 का ठीक है, बी ऑप्शन ही होगा आपका करेक्ट है। कुछ कुछ फार्मूला आपका डायरेक्ट पूछा गया है 12 से, जो कि मैं अभी भूल चुका हूँ, उसको देखना पड़ता है बार बार। Grating element of a plane diffraction grating, तो 19 का जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा C A plus B, A plus B, क्योंकि ई प्लस डी करके फॉर्मूला होता है, तो A plus B will be the right. According to Rayleigh the option D, इसमें देखिए 1 बाई लम्डा 4 लिखा होगा, inversely proportional to the wavelength का पावर 4, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा 20 का। Resolving power of a plane transmission grating depends upon, तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो होगा आपका order of spectra, option number D is correct 21 का। Two sources of light are coherent if they emit rays of same wavelength with constant phase difference, that the right option will be C. The number of cardinal point for a thick lens is option number A 6, क्योंकि एप्स ने बताया था 2 focal, 2 nodal and 2 principal focal points, 2 points. Fermat principle holds good, question पूछ रहा है होल्ड्स गुड, तो ऑप्शन विल बी रिफ्रैक्शन, ये सही होगा बी ऑप्शन, ना कि रिफ्लेक्शन। बहुत भी नहीं होगा बल्कि बी ऑप्शन सही है। The two waves of equal amplitude interfere, the ratio of intensity, simple formula है, जीरो होगा। दो वेव इंटरफेयर कर रहा है, ये मान लो कंस्ट्रक्टिव है, ये अगर बढ़ रहा है पार्टिकल ऐसे ऐसे ऊपर तो ये कंस्ट्रक्टिव हो गया। अगर मान लो आपको इस तरह से भी बढ़ रहा है नीचे की तरफ तो ये भी आपको कंस्ट्रक्टिव हो गया। लेकिन अगर कुछ ऐसा है, इस तरह का केस है, एक कंस्ट्रक्ट किया एक डिस्ट्रक्ट कर दिया, then the result will be zero, तो ऑप्शन बी होगा। Newton rings are the fringes of 26 का जो राइट ऑप्शन होगा वो आप लोग टिक करोगे। That I think equal inclination will be the right option.
ओके, हाँ इक्वल इंक्लिनेशन ही होना चाहिए। A zone plate has the radius is proportional to square root of odd integer, the focal length independent of the wavelength of light, only one focal in number of focal length. The radii of successive zone proportional to the square root of odd integers. Under root 1, under root 2. Zone plate का डेफिनेशन क्या है? Uh, zone plate is a transparent plate on which circles whose radii are directly proportional to the square root of natural number. तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है। नेचुरल नंबर का बाकी में कोई चर्चा नहीं है, हेंस आप इसको सी टिक करो। If two wave of amplitude A and B interfere destructively, तो ऑप्शन नंबर 30 का जो होगा वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका ए माइनस बी। 30 का right option A minus B होगा। चलिए आगे देखते हैं हम लोग next question. One deflection from the rarer medium the light undergoes a phase change of pi, इसका ऑप्शन ए होगा पाई। 32 इसका राइट आंसर जो है ये होगा C, F R less than F B. Next question, in a single slit diffract, uh, Fraunhofer diffraction when the slit width increase the width of central maxima. Uh, single slit diffraction 33 number question है आपका यहाँ पे। Uh, when the slit width increases the width of central maxima remains unchanged, option C correct है इसका। ये आपका 33 हो गया। 33 क्वेश्चन है जो Fraunhofer diffraction when the slit width is increase the width of central maxima not remains unchanged, ये डिक्रीज कर जाएगा, ऑप्शन ए होगा इसमें, ठीक है। मिस्टेक से मैंने सी बोल दिया, सी नहीं ऑप्शन ए डिक्रीज, ए को टिक कीजिए, घटती है। 34 का राइट ऑप्शन आप लोग ए टिक करो। When light white is incident on a plane diffraction grating the zero order minima will be white. 34 का जो राइट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा आपका ए ऑप्शन। आगे चलते हैं हम लोग, 34 के बाद हमारा है यहाँ पर 35। हाँ ये तो वन बट्टा सी स्क्वेयर होगा। If C stand for the velocity of light in free space, कैसे होगा, तो सी बराबर under root mu naught epsilon naught वाले फार्मूला में स्क्वायर कर दोगे, सिंपल इधर स्क्वायर करोगे ये रूट कैंसिल हो जाएगा, डी ऑप्शन। इसमें देखो ये वाला ऑप्शन होना चाहिए, ये वाला ऑप्शन नंबर ए, ये हो जाएगा। 37 का राइट ऑप्शन सी होगा, highly monochromatic and sharp. Monochromatic मतलब single wavelength and frequency. Which scientist experimentally prove that the existence of electromagnetic wave that is Hertz. JC Bose ने भी बताया था 25 मिलीमीटर के समथिंग में इसका वेवलेंथ, लेकिन हर्ट्ज ने बताया, कंफर्म किया कितने में, 1888 के समथिंग में। किसका, एग्जिस्टेंस ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव के बारे में। ये ई क्रॉस बी होगा और 40 का सी ऑप्शन, 40 का जो राइट ऑप्शन होगा वो क्या होगा, सी हो जाएगा, E cross B. The unit of Poynting vector, 41 का जो राइट ऑप्शन होगा वो ए होगा, डब्ल्यू बाई एम स्क्वेयर, ठीक है जी। Poynting vector is given by, ये तो ई क्रॉस एच होगा, पी बराबर होता है पी वेक्टर बराबर ई क्रॉस एच।
The velocity of electromagnetic wave is given by option number D, अभी मैंने बताया। The Poynting vector gives the power flow, option number C. ये, ये जो होगा इसका राइट ऑप्शन होगा थीटा, के थीटा होता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट है 45 का। डैम्पिंग इज मस्ट इन, तो I think the option will be 46 का जो राइट आंसर होगा वो आपका डेड वेट गैल्वेनोमीटर में भी होता है, बैलिस्टिक में भी होता है, तो बहुत ए एंड बी भी हो सकता है, हम इसलिए ऑप्शन डी ही लेके मान के चल रहे हैं। थॉम्सन कोएफिशिएंट, तो इसका राइट ऑप्शन होगा can neither be positive nor negative, option number C. Neutral temperature क्या होता है, इज द टेम्परेचर वहाँ पे जाके मैक्सिमम हो जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद जो है the second law of thermodynamics is applicable to Thomson effect only, तो option number B is correct. The thermoelectric diagram of metal compared with lead usually, usually is 50, that is your, uh, ये हो जाएगा आपका पैराबोला टाइप का होता है, तो ऑप्शन नंबर बी। टी बट्टे टू पाई, इसको टिक करो आप 51 का, टी बट्टे two pi into current sensitivity, option number B. 52 का जो है राइट ऑप्शन होगा L R, 52 the right option will be L by R, E L by R, option D. Uh, when a circuit containing an inductance L resistance R C L of E M F E series enclose the maximum value of the current, ये तो ई एल बाई आर होगा इसका डी। द रेजोनेंट, इसका तो ऑप्शन हो जाएगा वन बट्टे two pi under root L C, one बट्टे two pi under root L C, 53 का। आगे चल रहा हूँ मैं, ये हो जाएगा सी आर, ऑप्शन नंबर 54 का तो सिंपल है, सी आर ही होगा। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा time period of resonant one बट्टे two pi under root L C, R L C circuit का ये पूछ रहा है यहाँ पर, तब इसको थोड़ा आप करेक्शन कर लो, क्वेश्चन मैंने पढ़ा नहीं सही प्रॉपरली, तो 53 का राइट ऑप्शन ये होना चाहिए, वन बट्टे अंडर रूट एल सी, क्योंकि वन बट्टे two pi under root L C हो जाता है इसका। In parallel resonant circuit the voltage is maximum, option number B 56 का होगा। The most suitable bridge for measuring very small capacitance is, very self inductance के बारे में नहीं पूछ रहा है तब तो भाई ये ऑप्शन नंबर सी इसका टिक कर लो आप। सेल्फ इंडक्टेंस के बारे में पूछता तो एडिसन ब्रिज, एंडरसन ब्रिज होता फिर, इसका तो राइट ऑप्शन टेन थीटा होगा। The power factor of a circuit is zero if it no contains no resistance. Wattless current is an imagination, ideal होता है। Current is a wattless when the angle of phase between it and the EMF is 90 degree. A transformer is used to convert AC voltage to higher lower values. The unit of polarization is 65 का जो राइट ऑप्शन होगा unit of polarization, unit of charge का, तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट होगा।
डी बराबर epsilon naught P holds good, that's only outside electric dielectric. Delta divergence D बराबर rho, that is for Gauss law, Ampere's law, Ohm's law ये नहीं होगा, divergence D Gauss law. Gauss law क्या होता है, वन बटा एप्सिलॉन नॉट टाइम्स चार्ज क्लोज। अड़सठ का राइट ऑप्शन आपका ग्यारह इलेक्ट्रॉन होगा, A. Radioactivity decay depends upon that will be the chemical reaction, temperature pressure पे नहीं करता है। Atomic mass is the unit of that is your mass. The efficiency of GM counter is hundred percent. Seventy का राइट ऑप्शन आप लोग का, सेवेंटी वन का बी हो गया। सेवेंटी टू का अगर राइट ऑप्शन अगर हम देखें वो होता है B, gamma radiation. Which rays are positively charge particle, तो अल्फा रेज, तो इसका राइट ऑप्शन आप लोग ए टिक करो। Parity is not conserved in seventy four का ये होगा A option, alpha decay. And Aston's mass spectro का आपको एटॉमिक मासेस को मेजर करने के लिए करते हैं, तो पचहत्तर का राइट ऑप्शन बी होगा। देखो कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसा मुझे लगा जिसमें कंफ्यूजन है, तो उसका करेक्शन आप लोग करके एक बार आप देख लेना, क्योंकि मैंने जल्दी जल्दी में क्वेश्चन सॉल्व किया तो कुछ कुछ क्वेश्चन का ऐसा था आंसर जो छूट गया, तो इस वजह से मैं कंफर्म नहीं हूँ। ऐसा चार पाँच क्वेश्चन है तो उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, चार पाँच क्वेश्चन में होता है नॉर्मली। मैं आशा कर रहा हूँ कि बाकी आपने हर एक क्वेश्चन को यहाँ से वेरिफिकेशन कर लिया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लेंगे, अधिक से अधिक ज़्यादा लोगों को शेयर करेंगे ताकि वो लोग भी इस वीडियो को देख करके अपना आंसर वेरिफिकेशन कर सकें। तो इसी नोट के साथ ये है वीडियो का end. Thank you for listening and as always God bless you all.